और मिक्स करने के बाद इसके मिट्टी में चारों तरफ से ये यम फैला देते हैं। दोस्तों जनवरी में अगर मोगरा के पौधे पे आप मात्र केवल तीन काम कर लेते हैं तो आपका मोगरा का पौधा पूरा फूलों से भर जाएगा, पूरा गर्मी भर फूलों से लदा रहेगा। दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैं आपको मात्र केवल तीन काम बताएंगे और ये तीनों काम अपने मोगरा के पौधे पे जरूर आप करिए अगर ज्यादा मात्रा में आपको फूल लेना है तो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो जरूर वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब, आप जो अगर देख रहे हैं फेसबुक पेज है तो फेसबुक पेज को भी आप फॉलो कर दें। आइए आपको बताते हैं कि वो तीन काम कौन सा है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं मेरे पास ये मोगरा का पौधा है और बहुत दोस्तों ये बूसी पौधा है, आप देख सकते हैं। और ये इसकी ग्रोथ देखिए, इसकी ग्रोथ भी चलना ये बिल्कुल ये, ये शुरू हो गई है। तो दोस्तों जो सबसे पहला काम हमें क्या करना है ना कि अगर आपके पास मोगरा का पौधा होगा तो उसको बिल्कुल दोस्तों आपको हार्ड प्रूनिंग करना बहुत जरूरी है। जैसे मैं बताऊं आपको, जैसे आप ये देख रहे हैं जितनी भी दोस्तों ये ग्रोथ निकल रही है ना, इसको इस तरीके से पूरा इस तरीके से हार्ड प्रूनिंग आप एकदम बेहिचक दोस्तों कर दीजिए। और दोस्तों ये करना आपको बहुत ज़रूरी है। और इससे एक फ़ायदा आपको ये होगा कि आपके मोगरे के पौधे पे एक शेप भी आ जाएगा। और दोस्तों जब शेप आ जाएगा तो उसके बाद जैसे जैसे आप इसकी प्रूनिंग करते हैं उस वहाँ वहाँ से देखेंगे तो वहाँ से पौधा ये और ये घना हो जाएगा। तो दोस्तों पौधा घना हो जाएगा ना तो उसके बाद आप फरवरी और मार्च में देखेंगे कि इसमें इतने ज़्यादा मात्रा में फ्लावर आएंगे जो आपको विश्वास नहीं होगा। जितना आप फ्लावर नहीं लिए होंगे उससे भी ज़्यादा फ्लावर दोस्तों आपके मोगरे के पौधे पे ये आना ये, ये शुरू हो जाएगा। तो ये काम आप जरूर कर लें। आप सॉफ्ट प्रूनिंग नहीं करिएगा, आप हार्ड प्रूनिंग कर लीजिएगा, क्योंकि हार्ड प्रूनिंग करने का समय आ गया है। ये चल रहा है जनवरी का महीना और इस समय आप अपने मोगरे के पौधे पे हार्ड प्रूनिंग कर दें। बहुत लोग दोस्तों ये पूछ रहे थे कि कब इसे करना चाहिए। दोस्तों ये बिल्कुल समय है हार्ड प्रूनिंग करने का, तो आप हार्ड प्रूनिंग कर दें। और देखिए मैंने इसके हार्ड प्रूनिंग कर दिया, आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से चारों तरफ से पूरा घुमा के आपको दिखा दे रहे हैं हम, ध्यान से देखिए बिल्कुल ये रेडी हो गया। हाँ, दूसरा काम क्या करना आप इसमें देखिए, दूसरा काम आपको ये करना है कि जैसे अगर आपको दिखे कि इसमें दोस्तों कोई भी सूखी हुई ब्रांच आपको दिख रही है, जैसा आपको दिख रहा है देखिए कुछ इस तरीके का, जैसे सूखी हुई ब्रांच अगर आपको दिखे तुरंत उसको रिमूव कर दीजिए। दोस्तों ये दूसरा काम है और ये बहुत, ये भी बहुत जरूरी है। सूखी हुई ब्रांच दोस्तों को रिमूव नहीं करेंगे तो होगा ये कि आपकी जो मिट्टी की जो फर्टिलाइजर है ना दोस्तों ये फालतू का वेस्ट के रूप में लेके जाएगा और जल्दी से आपकी अच्छे तरीके से ग्रोथ नहीं होगी आपकी मोगरा के पौधे पे। देखिए कुछ इस तरीके का आप ध्यान से देख सकते हैं, कुछ इस तरीके के जितने भी हैं सभी को आपको रिमूव कर देना है। उसके बाद आपको बता दें कि अब मेन काम क्या करना है मोगरे पे। दोस्तों तीसरा काम क्या करना है मोगरे पे, दोस्तों इसकी मिट्टी को देख रहे हैं आप ना, इसको मिट्टी को अच्छे तरीके से करनी है गुड़ाई।
और आपको बताएंगे एक फर्टिलाइजर दोस्तों, वो फर्टिलाइजर अगर मोगरा के पौधे पे आप देते हैं ना तो आप देखेंगे मात्र 15 से 20 दिन बाद आपका जो पौधा घना भी हो जाएगा और उसमें बर्ड्स भी दोस्तों आना शुरू होगी गर्मी के महीनों में। दोस्तों ये चल रहा है जनवरी और ये 15 फरवरी के बाद आपके मोगरे के पौधे पे बहुत तेजी से बर्ड्स आना ये शुरू होगा और मार्च के महीने में देखेंगे कि पूरा मोगरा दोस्तों पौधा आपका एकदम भर जाएगा बर्ड्स से। देखिए अगर हो सके, अगर आपके पास मोगरे के पौधे में अगर दोस्तों जगह होगी, देखिए मेरे जो मोगरे के पौधे में बिल्कुल पूरा अच्छे तरीके से पूरा ये भर गया, आप ध्यान से अगर देखेंगे तो देख सकते हैं। देखिए अब दोस्तों इसको करना क्या है ना, इसको हमको इसको निकाल के इसको अलग अलग कर देना, लेकिन अभी इसमें नहीं करेंगे। अभी ये कम से कम इसमें गर्मी भर फ्लावर लेंगे और गर्मी बाद इसमें से हम इसको निकाल के अलग अलग करेंगे। अगर आपके मोगरे के पौधे में जगह होगी तो मिट्टी को दोस्तों 2 से 3 इंच तक निकाल लीजिएगा, अच्छे तरीके से करके गुड़ाई आप 2 से 3 इंच तक मिट्टी को निकाल लीजिएगा। और निकालने के बाद उसके बाद जो फर्टिलाइजर कौन सा देना है, अब दोस्तों ध्यान से देखिए, सबसे पहले जो फर्टिलाइजर आपको देना है, देख सकते हैं ये मैंने ले रखा है ये बर्मी कंपोस्ट। दोस्तों ये इतने से बड़े से पौधे के लिए कम से कम 500 ग्राम आप ले लीजिए बर्मी कंपोस्ट। छोटा पौधा होगा तो 250 ग्राम 300 ग्राम बर्मी कंपोस्ट ले लीजिए। उसके बाद दूसरे नंबर पर देखिए हम ले रखी है डीएपी। दोस्तों डीएपी का दाना है, डीएपी दोस्तों मोगरा के पौधे में जरूर आप यूज करिए, मेरे कहने से एक बार जरूर यूज करिए। इतने से बड़े से पौधे में दोस्तों आप पंद्रह से बीस, पंद्रह से बीस दाने आप ले लीजिए। और उसके बाद इसको हम कर लेते हैं मिक्स। और जो तीसरे नंबर पर हमको क्या लेना है दोस्तों, तीसरे नंबर पर हमको लेना है, आप देख रहे हैं सरसों की खली का पाउडर। दोस्तों इसको लेना है और कम से कम इसको लेना है, ले सकते हैं 10 ग्राम। तो 10 ग्राम दोस्तों इसमें हम ले लेते हैं और ये तीनों को कर लेते हैं हम ये मिक्स। देखिए अच्छे से हम तीनों को मिक्स कर लिए और मिक्स करने के बाद इसके मिट्टी में चारों तरफ से ये, ये हम फैला देते हैं। और आप अगर मिट्टी निकाल के फर्टिलाइजर को दे रहे हैं तो दोस्तों ये चारों तरफ से फैला दीजिए, फैला दीजिए। और फैलाने के बाद करिएगा जो मिट्टी बची हुई है, जो इसमें से निकाले हुए हैं, उसी मिट्टी को ऊपर से आप ये फिर डाल दीजिए। और दोस्तों डालने के बाद आप तो जानते हैं कि क्या करना होता है, पानी देना होता है। तो डालने के बाद इस तरीके से दे दीजिए पानी। देखिए हम अच्छे तरीके से दे देते हैं पानी।
और पानी देने के बाद दोस्तों इसको रखिए धूप में, क्योंकि ये धूप वाला पौधा है और कम से कम दोस्तों पर डे का पाँच से छः घंटे धूप प्रॉपर इसको लगना चाहिए, तो ही गर्मी में ज़्यादा मात्रा में ये फ्लावर देगा। और उसके बाद दोस्तों एक बोनस टिप्स आपको बता देते हैं। अगर इस पे इस समय आप देखेंगे तो इस पे पेस्ट का भी या इंसेक्ट का भी इस पे अटैक रहता है इस, इसके पौधे पे। तो उस समय करिए क्या कि पाँच से दस एम एल नीम ऑयल लीजिए प्रति लीटर पानी में, और नीम ऑयल लेके बस केवल इसका छिड़काव कर दीजिए। और उसका छिड़काव कर देंगे तो फिर देखेंगे आपकी जो मोगरा का पौधा बिल्कुल दोस्तों इसकी पत्तियां स्वस्थ रहेंगी, और जब इसकी पत्तियां स्वस्थ रहेगी तो आपका पौधा भी दोस्तों बिल्कुल स्वस्थ रहेगा। तो ये काम आपको करना मोगरा पे बहुत जरूरी है। जनवरी के महीने में काम कर लें, गर्मी में अगर खूब ढेर मात्रा में आप फ्लावर लेना है तो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब आप जरूर करिएगा। अगर आप देख रहे हैं Facebook page में तो Facebook page को भी आप फॉलो कर दें। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।